कि नमस्कार दोस्तों कि मैं कमेंट नंबर 40 आपके लिए लेकर आया हूं मैंने इसको प्रिपेर किया और आज आपके लिए ये कमेंट लेकर आया हूं दोस्तों लेक्चर 40 और बड़ा ही इंपोर्टेंट सा ये कमेंट है जो मैं आपको बताने बाला हूं कि दिसम्बर 2015 में ये आया है आये हम एक बार देख लें कि कहां पर आया है एक बार आये कि दिसम्बर 2015 शुड़ो हो चुगा में अभी तो 40 कोश्चन ही हुए वो दिसम्बर 2015 ही आया भी इसका मतलब खाली अभी 2014 और दिसम्बर 2014 और जून 2014 की दो अटेम्टिक कवर की है इतने में 40 हो गए क्यों क्योंकि पहले कोश्चन में पांच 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 कोश्चन टू बेट चॉइस होती है और दोनों चॉइस में थ्योरी होती है और लास्ट वॉच्टिन में भी थ्योरी होती है तो चालिस टंबर की थियोरी और करके जानिये है कंपल सरी चालिस की है मेटे आप चाहो तो बीस की और भी कर सकते हो लेकिन आपने चाहना नहीं है मैं पहले ही बता चुका हूं कोश्चन फोटी देखिये फैनेंशिल सेक्टर परफॉर्म्स बेसिक एकनोमिक फंक्शन और इंट्रमेडियेशन थ्रू ट्रास्फोर्मेशन मेकैनिजम बहुत बढ़िया कोश्चन है दोस्तों लिख लेना पेले नहीं लिखा तो रिजिस्टर खोल लें रिजिस्टर खोल ल अफ इंटरमेडियेशन थ्रू ट्रास्फोरमेशन मेकैनिजम थ्रू ट्रास्फोरमेशन मेकैनिजम सीएस दिसंबर 2015 आएए दोस्तों हम चलें उस रहा में जहां पर रोशनी ही रोशनी है फानेंशल सेक्टर की बातें करेंगे आज किसी भी कंट्री के लिए उसका फानेंशिल सेक्टर सबसे इंपोर्टेंट रोल प्ले गरता है। जैसे कुरी मिनिस्ट्री में फानेंस मिनिस्ट्री इंपोर्टेंट रोल प्ले गरती है। उसी तरह से कंट्री की डेवलपेंट भी. Financial sector performs a very important role. परफॉर्म्स बेसिक एकनामिक फंक्शन और इंटर मेडियेशन इंटरमीडरी बेटें इंटरमीडरी का गाम करता है बिचोलिये का मिडल मैं का बीच का बीच का एद्धि का मंच एक त्रूप त्रूव एक ट्रास्फर्मेशन त्रास्फर्मेशन प्रासपरमेशन प्र्सेस की प्रेक्टिस मैनुवल में भी ये दिया हुआ है, मैं भी दिखाँ हूँ आपको, CS December 2015 के इलावा भी बहुत बर आया होगा, पेटे, मैं तो कहा रहा हूँ, important question है, ध्यान से मेरी बात को आप में सुन रहा है, मैंने इसमें कुछ hints भी लिखे हैं, आप रजिस्टर खोल लें, क्योंकि आपको लिखना ज़रूरी है, मैं आपको बार-बार यह कह रहा हूँ, लिखना ज़रूरी है, वैसे diagram वाली book भी घौल ले, मैंने यह diagram वाली book में भी mention किया हुआ है, लेकिन फिर भी लिखना ज़रूरी है, फिर भी लिखना ज़रूरी है, page 23, question 25, diagram वाली book, diagram वाली book, ज़रूरी है, तो मैंटे, इको पेज थाइस, question थाइस, page थाइस, question थाइस, financial sector acts as a conduit for the transfer of financial resources from savers to borrowers, student of the year कोश्टन है मेरी 101 डायग्राम की बुक में ये मैंने कोश्टन पहले से दिया हुआ था और बेटे और बेटे पेपर में आ गया और मैनुवल में भी है आए देखते हैं आए ये निकाल लेजिए प्लीज पेट ओंटी दरी आप सभी के पास मैनुवल भी होगी तो प्लीज एक एक बार मैनुवल भी निकाल ले ये देखें जी मैंने तो प्रेक्टिस मैनुवल निकाल ली बेटे मैंने थियोरी के लेक्टिस में प्रेक्टिकल लेक्टिस में आपकी स्टड़ी आपकी प्रेक्टिस मैनुवल आपके पास्टियर पेपर्स सीए के पास्टियर पेपर्स स सब कवर करते हैं इसी लिए तो हमारी ही बुक से पेपर आता है और आप तो हंड्रेड लेक्चर्स मैंने प्रपेर कर दिये त्योरी के आपके लिए जिसमें पचास कमेंट से और पचास लेक्चरें शॉर्ट नोट्स एंड डिफरेंस बतलीन के उसमें सब काम इंप्रूट कि कि प्रेक्टिस मैनुल भी कवर हो रही है लोजी लोजिलो आ रहा हूं हाँ पेटे आ रहा हूं आ गया मेटे फैनेंशल सेक्टर की बातें हो रही है मैं आपको बदाऊं फैनेंशल सर्विसेज का एक चेप्टर है एक बार पेई नंबर दिखेंगे हैं प्रेक्टिस मैनुल में इंडेक्स में अभी मेरे पास मेरी मैनुल नहीं पड़ी इसलिए देवड दिखकर है फैनेंशल सर्विसेज एक सो बाइट्स लोगे लोगे बेटे अम आपने जल्दी पहुंता हूं एक सो बाइस तो आगे आरे बटे उर्विभगे यहां सिफ आगे फैनेन्शल सबूंचे इपकर gibi का फैनेशल स्थानेशल सिस्टेम बड़ा इंपोर्ड को गियो फोटो सब्सक्राइब क्या लिखे हुए है वाट दो यू मीन बार फानेशल सिस्टम पहला ही है सेवर्स और सीकर्स और सप्लायर्स और फंड नीचे कॉंपोनेट्स लिखे हुए है फानेशल सिस्टम के और उसके बाद आप देखिए आपको पूरी सर्विसेज और सेक्टर के बारे तो प्लीज आप अपनी डागराम की फोले प्रेक्टिस मैनोला तो फोले रिजिस्टर ओपन कर ले मैं आपके सामने कुछ बाते रखूंगा और फिर आप उस बातों को हिंट को थोड़ा सा लिखेंगे माल लेते हैं आपके अबस बुक नहीं है कोई बात नहीं है आपको मै मैं भी जो डिक्टेशन दूँगा आप उसको तो मौट करें फानेंशल सेक्टर मैं आपसे यह कह रहा हूं कि आजकल डी मॉने टाइजेशन हो चुकी है आपको पता है आप को यह मालूम है कि 8 नवंबर 2016 को हमारे देश में 500 रुपे वाले और 1000 रुपे वाले करंसी नोट्स बिलकुल बंद हो गए है और ले नोट दो हजार रुपे वाले 500 रुपे की मार्केट में फ्लो हो रहे है लेकिन सेंट्रल गवर्मेंट या सेंट्रल बैंक हमारे देश का आर्वी आई डारेक्ली ये पैसे हाउज वोल्ड या जिनको रिकौरमेंड है रिकौरमेंड जिनको रिकौरमेंड आए उनको डारेकली नहीं दे रहा तबिंगे हम अपने पैसे हाउस वोल्ड तक पहुंचा शकते हैं बैंकिंग सिस्टम इसका मतलब बैंकिंग इन इस टम एक फाइनिटेंशियल सेक्टर का पाट है षोते रहा की सिए भी देश की जो ग्रोथ है। उसके फाइनेंशियल सिस्टम पर डिपेंड करती है हैं। पाइनशन वह सैक्टर कह लिए , या फाइन फाइनशीयल सिस्टम कह लिए। बेटे इस financial system में बड़े सारे बहुत सारी अलग अलग तनागी एजेंसी होती है बॉडी होती है departments होती है जैसे मैंने आपके जाम में रखा कि financial system में एक तो बेटे capital markets होती है उसके बाद उसके बाद बेटे banking system होता है फिर financial services होती है इसी तरह से अलग अलग तरह के network होती है तभी जाकर जो लोग पैसों को save करते है savers savers और जिनको requirement है requirement जिनको है बेटे तभी तो ये पैसा savers का बॉर्ड रिक्वाइर्स के पास या बॉर्वर्वर्स के पास आता है कैसे आएगा मेले आपकुछ सोचो जिस देश में financial sector अच्छा नहीं काम करेगा वेटे उस देश में growth हो ही नहीं सकती अगर आप पैसे बचा रहे हैं और घर में नीचे रग रहे हैं सेक्यूरिटीज खरीद रहे हैं तो बहुत काम के हैं क्योंकि आपने उसको केपिटल फॉर्म कर दिया यह कैपिटल फॉर्म करना किस तरह से होगा वेटे बेंकिंग सिस्टेम तो बैंकिंग सिस्टेम एक तरह का बड़ा बड़ा एकनोमिक फंक्शन अडॉप कर रहा है जैसा इस कोश्टिन में उन्होंने पूछा क्या फाइनशल सेक्टर एक इंटर्मेडरी का काम कर रहा है हां बिल्कुल कर रहा है कैसे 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 ट्रांस्वर्म कर रहा है बिटे आप यह बताएं इनको पैसे देने हैं तो डारेक्ली दोड़ी देंगे तो यह क्या करेंगे पहले बैंक को देंगे एस डिपॉजट्स फिर बैंक बॉर्वर्वर्स को देगा का एस लोल मतलब यह बेंक के लिए डिपॉजट्स जो है और यह थैसे बैंक, कि लिए क्या एस तो बैंक, एक इंटरमेडिरी का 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 काम कर रहा है अगर है न हो तो पेठे हमारे यहां पर बेसिक ट्रांस缂र्ब हैन का प्रॉसचेस भी ना तुचोंक पला चोटे चोटे लोगों के कितने हजारों लोगोंगे इनके पैसे चोटे-चोटे डिपॉजट कर रहा और आगे लोन दे रहा है कि मर्चेंट बेंकर यह बेंग और भी बढ़ी सारी आजकल फानेंशल सर्मिसेज नेरे अलग-अलग तरह के डिपॉसिट अकांट और रखरिएग डिपॉसिट सेविंग अकांट करेंट अकांट टर्म डिपॉसिट बेटें आप यह बता हो किसी भी इकॉनमी की बैक बोन किस उसका financial sector है तो आप से यही पूछा है क्या पूछा है financial sector performs basic economic function of intermediation through transformation mechanism yes then you have to write the comment on the side आये मैंने थोड़ा सा आपके लिए हिंट लिखा है मैं चाहूंगा कि आप सभी एक बार पिटे दोबारा से रिजिस्टर में और लिखें question 40 financial sector performs basic economic function of intermediation through transformation mechanism अभी देखेंगे डागरंग की बुक में भी देखेंगे वहां पे कुछ अलग लिखा है आप प्लीज लिख लें आप देखेंगे फायदे में रहेंगे क्या पता यह question आजया और पेपर में आप देखेंगे आए एप लिखेंगे हिंट में finance sector functions as an intermediary and facilitates flow of funds finance sector एक intermediary का काम करता है जिन्होंने पैसे जमा करने सेव करने वहां से लेता है और उनको देता है उनको लेता है उनको देता है उनको देता है डिपॉसिट्स लेता है लोन देता है तो इस finance sector is a intermediary performing basic economic function R Wochen 1 लेता है लोमच 2 THE ECONOMIC DEVELOPMENT OF A NATION THE ECONOMIC DEVELOPMENT OF A NATION IS REFLECTED by the progress of financial sector of our country, इसका मतलब एक country की economic development, उस कंट्री की GDP, economic growth, per capita income, capitalization भी grow करेगी, तो लिखिए पेटे, रोबन टू, रोबन थी, अ फानेशल सेक्टर इस कॉम्पोजिशिशन ओ, ऐसे अभी मैंने प्रेक्टिस मैनूल से आपको एक चित्र दिखाया था, पेटे ओचित्र बनाना जरूरी है, आपको मैं भी प्रेक्टिस मैनूल का वो फोटो दोबारा दिखा A financial sector is composition of various institutions, regulators, money managers, financial markets, financial services, money managers, financial services, money markets. इन सभी, इन सभी का जुमावडा, टोटल कर दी, तो उसको कहते है, financial system. तो एक चित्र देखे मैने बनाया, प्रेक्टिस मैनूल से लिया, एक तरफ लिख लिजिए, suppliers of fund, और एक तरफ लिखिए, seekers of fund, suppliers of fund, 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 seekers of fund, से और सीकर्स को ने जिनको चाहिए बॉरो करना जिनको पॉर्परेट्स गर्वर्मेंट तो पेटे यह फ्लो ऑफ सेविंग्स वहां करते हैं और वहां से फ्लो ऑफ फैनेंशल सर्विसेश होती है अराम तो फ्लो ऑफ सेविंग्स यहां से आ रही है और यहां से फ्लो ऑफ फै अब यह ट्रांस्फॉर्म कैसे करता है मैंने रोमन पाँच में लिगा एक बच्चा गयता है तो च्रुडी में भी है वहाँ पूरा पेज है कि अज़ा पेज कर लोगा टाइम है तो मैंने उसका बादाम वहन आपके लिए बना दिया को दिक्त को पर्शानिया को लिगे that finance sector performs economic function of intermediation through the following four transformation mechanisms. finance sector performs economic function of intermediation through the following four transformation mechanism, which means that the intermediary works for intermediary. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 1 accepting deposits and converting them into loans. Deposit lena loan may convert deposit lena loan may convert. Second, providing large loans on the basis of small, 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 small deposits. Providing large loans on the basis of small, small deposits. Third, offering different forms of deposit, saving account, fixed deposit, current account, term deposits, recurring deposits, offering different forms of deposits according to liquid preferences. Offering different forms of deposit according to liquid preferences. Last, distributing risk through diversification. Don't put all X in one basket. Please, licking it. Licking it, licking it. Licking it. Licking it. Licking it. Licking it. concrete actions. It label, diving things. It's perfect back to 100. port totes. By 100 places, 100 lectures. By 100 lectures, extend about this. it's less Lima is going to do. Why would we only do that. 1 and 5. 1 book. sector plays a major role in the mobilization and allocation of savings financial institutions instruments and markets constitute the financial sector act as a conduit, connector, intermediary, vicholia. तो बीचे चेक कर लिए होई 4-5 processes देऊ. मैंने आपको प्यार से समझाया, लॉजिक बताया कि आपके दिमाग में चला गया. और फिर लिखवाया, और फिर यहां से भी दिखा दिया. इससे आना तो मैं कुछ नहीं कर सकता. आप कहें तो आपने जगे पेपर दे आता हूँ, बेटे. मुझे पता आप करोगे, करके जाओगे, financial sector का एक short note जरूर आएगा, एक comment जरूर आएगा, मेरी आपसे शुपकाम नहीं है, आप अपने parents का आश्यवाद लेके जाएंगे, आपके खुशी मुझे अपने आप इस जगे खुश देदेगे, आएए बेटे, हम प्रण लें, हम कसम खाएं कि हम, 100 के 100 lectures जो मैं त्योरी के आपके लिए YouTube में डाल रहा हूँ, करके जाएंगे. बेटे, practice manual तक cover कर दी, आयक तो दिखा भी नहीं, मिलते हैं बेटे, इनी बातों के साथ, हम फिर मिलेंगे, 100% next lecture हो मिलेंगे, क्यों नहीं मिलेंगे, प्यार है बेटे, क्यों नहीं मिलेंगे?